आओ बहनों सुनाती हूँ, आओ बहनों सुनाती हूँ सास बहू की कहानी। सारी बहुएं होती है सासू माँ की दीवानी। कभी दूर के घर जाना है, कभी पास के घर जाना है, कभी दूर के घर जाना है, कभी पास के घर जाना है। हर लड़की को एक दिन सास के घर जाना है। हर बहू के दिल में भैया, हर बहू के दिल में भैया होती है यही चाहत, सासू माँ से मिल जाए उसको माँ के जैसी राहत। समझ नहीं आया मुझे, समझ नहीं आया मुझे सास बहू का चक्कर, ना जाने क्यों देती है एक दूसरे को टक्कर। सास बहू का काम तो होता है बहुत ही तगड़ा, सास बहू का काम तो होता है बहुत ही तगड़ा, छोटी छोटी बातों पे कर लेती है झगड़ा। कुछ फिल्में अच्छी होती है, कुछ फिल्में अच्छी होती है, कुछ फिल्मों के गाने सब पे भारी पड़ जाते हैं सास बहू के ताने। ये हर छोटे बड़े घर का रगड़ा होता है, ये हर छोटे बड़े घर का रगड़ा होता है। सास बहू सीरियल के बाद झगड़ा होता है। घोड़े को चने से ज़्यादा, घोड़े को चने से ज़्यादा घास की टेंशन, हर बहू को पति से ज़्यादा सास की टेंशन। जिस अलमारी में कांच होता है, जिस अलमारी में कांच होता है, उसी अलमारी में कंघा होता है। सबसे ज़्यादा एंटरटेनमेंट Saas Bahu ka panga होता है। पूरी दुनिया में फेमस है जैसे, पूरी दुनिया में फेमस है जैसे काजू बादाम और पिस्ता, उससे भी ज़्यादा फेमस है दोस्तों सास बहू का रिश्ता। ससुर का खाने में मन ना लगे, ससुर का खाने में मन ना लगे, बच्चों का ना लगे पढ़ाई में, सारे प्रोग्राम बिगड़ जाते हैं Saas Bahu की लड़ाई में। दोपहर का काम शाम को करे, दोपहर का काम शाम को करे, सुबह करती है रात का, सास और बहू दोनों की दोनों बतंगड़ बनाए बात का। पति चले जाए नौकरी पे, पति चले जाए नौकरी पे, ससुर जी बैठे अकेले में, कौन पढ़ना चाहेगा दोस्तों सास बहू के झमेले में। किसी के हाथ में गाजर है, किसी के हाथ में गाजर है, किसी के हाथ में घास है, मेरी नज़र में सास और बहू दोनों की दोनों खास है।